Hello everyone, welcome to Selenium tutorial. आज हम देखेंगे कि कैसे हम रिपोर्ट्स को यूज़ करते हैं, क्योंकि किसी भी फ्रेमवर्क के लिए आपको रिपोर्ट्स भी जनरेट करनी ज़रूरी है। हमने लॉग्स देख लिए, बट रिपोर्ट्स कैसे जनरेट होती है वो देखते हैं, क्योंकि आपको एंड में आपको रिपोर्ट्स भी देनी होती है कि आपके सूट या फ्रेमवर्क में क्या क्या results आए। तो बाय डिफॉल्ट एक जो हमारी TestNG लाइब्रेरी है वो हमें एक फीचर देती है रिपोर्ट्स का। तो एक बार हम नया पैकेज बनाएंगे रिपोर्ट्स TestNG के नाम से, और इसमें एक क्लास बनाएंगे testing वैलिडेशंस TestNG. तो इसके बाद हमने पहले देख ही रखा था कि TestNG की जार को हम कैसे इंपोर्ट करते हैं। तो मेन मेथड पहले हम डिफाइन करते थे, बट यहाँ पर मेन नहीं, हम at the rate test annotation में अपना टेस्ट केस लिखेंगे, टेस्ट रिपोर्ट असर्ट, ये हमारी वैल्यू हो गई। अब मैं इसको इंपोर्ट करूंगा और उसके बाद assert dot assert equal use करके यहाँ मैं वन लिखता हूँ और यहाँ जीरो लिखता हूँ। अब जब मैं इसे एग्जीक्यूट करूंगा तो यहाँ पर आप देखेंगे मेरे कंसोल में अपने आप ही लॉग्स प्रिंट हो गए, मैंने कुछ नहीं किया। तो ये TestNG लाइब्रेरी है जो एक्सेप्शन दे रही है, लॉग्स दे रही है। अब इसके बाद मैं अपने प्रोजेक्ट को रिफ्रेश करता हूं। यहाँ पर मेरी एक index.html बनी है, मैं यहाँ जाता हूँ इस फोल्डर में। इसके बाद जब आप यहाँ जाएंगे तो आपको ये एक रिपोर्ट मिलेगी, यहाँ पर खोलेंगे तो एग्जैक्टली जो आपको दिख रहा है वो आपको साफ दिख रहा होगा कि ये एक्सेप्शन आई है। तो ये report by default TestNG ने जनरेट किया है। तो आप इन्फो देख सकते हैं कि आपका जो XML testng.xml file का फॉर्मेट कैसा होगा, ऐसा होगा। टेस्ट कितने थे, वन, TestNG का कोई ग्रुप नहीं था। ये सब TestNG रिलेटेड इंफॉर्मेशन है। पर ये जो इंफॉर्मेशन है, ये जो इंफॉर्मेशन है results की, ये आपकी रिपोर्ट है कि आपके क्या एक्चुअल में एक्सेप्शन आई है, वो है असर्शन एरर। तो यहां पर आपको बाय डिफॉल्ट एक रिपोर्ट मिलती है और लॉग्स आपके अपने आप जनरेट हो रहे हैं। लेकिन यहां पर एक प्रॉब्लम यह है कि ये रिपोर्ट जो है वो इतनी यूजर फ्रेंडली नहीं है। हम अगर देखेंगे सॉरी, फिर से एक बारी खोलते हैं रिपोर्ट को। ये तो यूजर फ्रेंडली नहीं है, आपको इतने अच्छे से पता नहीं चल रहा कि क्या हो रहा है। जब ये मल्टीपल टेस्ट सूट्स में होंगी तो और ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। जैसे कि यहाँ पर मैंने एक ही किया है, यहाँ पर मैंने पाँच छः टेस्ट केसेस किए जिसमें कुछ फेल होंगे कुछ पास होंगे। Six five four three two one. अब जब मैं इन्हें एग्जीक्यूट करूंगा, एक्चुअल में एरर उस टाइम पे रिजॉल्व नहीं हुआ अभी तक। ये जो सिक्स है वो यहाँ आएगा, तो अभी ये रिजॉल्व हो गया। अब एग्जीक्यूट करेंगे तो छः में से चार फेलियर्स हैं। और अब हम रिपोर्ट देखते हैं तो आपको दिख रहा है यहाँ पर कितने पास हुए कितने फेल हुए, बट ये इन्फॉर्मेशन इतनी अच्छी नहीं है जो आप इतने अच्छे से प्रेजेंट कर पाए। तो हम इसके लिए क्या करते हैं, एक और बेटर रिपोर्ट इंट्रोड्यूस करते हैं, वो है ReportNG. ReportNG के थ्रू हम और बेटर रिपोर्ट जनरेट कर सकते हैं। हम उसमें क्या करेंगे, तो हमने यहाँ पर ये देखा और उसके बाद हमने सबसे पहले क्या करना है, अपनी जार्स को इंपोर्ट करवाना है। तो let's say मैं एक पहले पैकेज बना लेता हूँ ReportNG का, ReportNG रिपोर्ट्स। तो ये जो मेरी क्लास है इसको मैं यहाँ मूव कर देता हूँ, testing वैलिडेशन TestNG की जगह testing वैलिडेशंस ReportNG. और यहाँ पर जो सारा का सारा मैंने एग्जीक्यूट कर रखे हैं वो मैं यहाँ पर एग्जीक्यूट करवाऊंगा। बट यहाँ पर मुझे जार्स इंपोर्ट करनी है, तो मैं let's say मेवन से भी कर सकता हूँ अगर आप मेवन का प्रोजेक्ट है, और आप वैसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो मैं मेवन रिपोजिटरी में जाता हूँ, तो मुझे तीन जार्स की जरूरत है। एक तो मेरी हो गई ReportNG की जार, तो आप इसकी या तो जार डाउनलोड कर लीजिए, डाउनलोड जार, या आप ये मेवन डिपेंडेंसी उठा लीजिए। मैंने जार डाउनलोड कर ली। ऐसे ही आप एक आपको चाहिए जूस जार, तो ये आपने डाउनलोड कर ली यहाँ से। और ऐसे ही आपको एक और चाहिए रिपोर्ट डीपी जार, सॉरी वो वेलोसिटी डीपी जार, तो आप यहाँ से इसे डाउनलोड कर लीजिए जैसे बाकी करी। तो जब ये तीनों जार डाउनलोड हो जाए तो ऐसे ही बिल्ड पाथ में जाएंगे। मैंने ये पहले ही डाउनलोड कर रखी है। ऐड एक्सटर्नल जार्स करेंगे और आप तीनों जार्स यहाँ ऐड करेंगे, जूस, ReportNG और वेलोसिटी डीईपी, और अप्लाई करके ओके करेंगे। अब जब आपने ये कर दिया है तो आपको और कुछ नहीं करना है, एज it is same आपका टेस्ट केसेस होंगे, लेकिन आपको लिसनर करके एक एनोटेशन डालनी है ताकि आपके प्रोजेक्ट को लिसन करें। और इसके बाद आपको इसे इंपोर्ट करना है ऑफकोर्स। इसके बाद आपको दो लिसनर्स इंपोर्ट करने हैं। तो ये जो लिसनर्स का एनोटेशन है, इसके बाद आप इसके अंदर क्लास डालेंगे org dot uncommon uncommon dot report ng dot html reporter dot class। ऐसे ही आएगी एक और class org dot uncommon dot report ng dot junit xml reporter dot class। तो हमने ये ऐड कर दिया। अब हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे TestNG की तरह ही। तो ये मेरी सारा टेस्ट परफॉर्म हुए और उसके बाद जब मैं प्रोजेक्ट रिफ्रेश करके देखूंगा तो मेरे पास एक HTML folder होगा जिसमें हम जाएंगे।
तो इसमें जाने के बाद index.html देखेंगे तो यहाँ पर हमारे लॉग्स में क्या हुआ है, चार में से दो टेस्ट केस पास हुए हैं, वही हमने यहाँ दिखाया फोर परसेंट। और उसके बाद आप अंदर जाके इसे देख भी सकते हैं एक एक करके, और उसके बाद एरर्स भी पता चल रहे हैं। सेम एरर है जो हमें वहां पर भी लेते हैं TestNG की रिपोर्ट में, बट यहाँ पर जो व्यू है वो काफी अच्छा है। आप देख सकते हैं कि एरर्स है कैसे है और कौन सा टेस्ट केस में क्या एरर है, वन बाय वन। और पांच टेस्ट केसेस में कोई एरर नहीं है तो यहाँ पर बता रखा है, और साथ में टाइम कितना लगा। तो ये पूरा एक ओवरव्यू है। तो आप अगर ओवरव्यू देखना चाहे, अंदर डिटेल में देखना चाहे और डिटेल में देखना चाहे तो ये सब दिखा रखा है। ये ReportNG की रिपोर्ट का फीचर्स है। तो अभी के लिए इतना ही, thank you.